Hello friends, welcome to your own channel daily commodity. तो आज हम बात करने वाले हैं Barley Commodity के बारे में। उसका हमने जो नॉर्मल या फिर इंट्रोडक्शनरी वीडियो है वो आपको पहले ही हमने बनाकर दे दिया, that is barley, that is agriculture commodity के रिलेटेड आपको किस तरह से उसमें बाय करना है या किस तरह से आपको मार्केट से एग्जिट होना है, ऐसे कौन कौन से फैक्टर्स हैं जो कि आपको पहले से पता होने चाहिए before investing in barley commodity. तो हम वो हमने आपको पहले से ही बता दिया है, बट हम ये वीडियो में बात करने वाले Barley Commodity में आपको क्यों निवेश करना चाहिए, barley commodity as a futures में आप किस तरह से ट्रेड कर सकते हो, ऑप्शन में कैसे ट्रेड ले सकते हो, C F D fund, E T F fund, उसमें आप किस तरह से मार्केट में Barley Commodity में आप ट्रेड ले सकते हो, तो उन सब चीज़ों के बारे में हम ये वीडियो में बात करेंगे। सो, आपको बता दूं कि अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को that is Daily Commodity को आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर दीजिएगा, ताकि हम आपके सामने हर Commodity का analysis as well as trading strategy with tips आपके सामने अच्छे से ला सके। सो लेट्स बिगिन। तो सबसे पहले हम देखेंगे वाई ट्रेड barley. जो Barley Commodity पाई जाती है मार्केट में, that is agriculture commodity है, वो आपको क्यों मार्केट से बाय या सेल करना चाहिए as a purpose of an profit. तो फर्स्ट जो रीजन निकल कर आता है वो है inflation and weak US dollar hedge. इसका मतलब क्या हो गया, अगर समझ लो जैसे कि गोल्ड की Commodity है, Silver Commodity है, ये सब ऐसी Commodity जो मार्केट में एज अ हेजिंग पर्पस बहुत ज़्यादा काम आती है। बिकॉज जब इक्विटी मार्केट एकदम से डाउन होता है तब जब, जब Commodity Market में जैसे गोल्ड हो गया, सिल्वर हो गया, Barley Commodity हो गया, उनका जो प्राइस ऑफ द कॉन्ट्रैक्ट है उसमें आपको ज़्यादा अपट्रेंड देखने को मिलता है। बिकॉज मार्केट इन्फ्लेशन होता है, बट उसकी जो प्राइस होती है, मतलब जैसे कि खाने पीने की चीज़ है तो उसका जो प्राइस है वो आपको बढ़ते हुए ट्रेंड में देखने को मिला, बिकॉज जितनी सप्लाई होनी चाहिए उतनी नहीं होती कंपेरिजन टू द डिमांड. तो पहला जो रीज़न है वो इन्फ्लेशन, उसके साथ में है वीक यूएस डॉलर हेज। इसका मतलब क्या होगा, इसके अपोजिट अगर मैं बात करूँ तो अगर समझ लो जब यूएस डॉलर की जब प्राइस है वो अगर कम होगी तब क्या होगा, जब barley का जो कॉन्ट्रैक्ट है उसमें आपको अप ट्रेंड देखने को मिलेगा, और जब यूएस डॉलर स्ट्रांग होगा in comparison to the other currency तब जो Barley Commodity का जो प्राइस है उसमें आपको डाउनफॉल देखने को मिलेगा। सेकेंड जो रीजन है वो है स्पेक्यूलेट ऑन डिमांड ग्रोथ। अगर आपको लगता है ऐसे कि in further future as an country, अगर आप कोई भी कंट्री में इन्वेस्ट करते हैं, अगर इंडिया में हो तो आप एन सी डी एक्स या एम सी एक्स के अंदर आप barley का कॉन्ट्रैक्ट बाय करते हो तो आपको, आपको ऐसा स्पेकुलेशन है कि नहीं उस टाइम ये जो कॉन्ट्रैक्ट है जो प्राइस में अभी जो मिल रहा है वो उसमें ज़्यादा आपको अप ट्रेंड देखने को मिल रहा है, तब भी ऐसे बहुत सारे स्पेकुलेटर्स होते हैं जो मार्केट में एंटर करते हैं for in purpose of the speculation. जो थर्ड रीजन है वो है portfolio diversification. That is again an important reason, because अगर आप कोई भी Commodity में आप निवेश करते हैं, अगर बुलियन में आप गोल्ड, सिल्वर, प्लेटिनम, इन तीनों में से कोई एक में, मेटल्स के अंदर आप लीड, टिन, लिथियम, ऐसी कोई भी Commodity में आप समझ लो इन्वेस्ट करते हो तो आपको agriculture commodity के अंदर भी कोई एक Commodity में या फिर दो तीन Commodity में आपको इन्वेस्ट करना चाहिए, ताकि कि आपका जो पोर्टफोलियो वो एकदम से डाइवर्सिफाइड हो जाए। बिकॉज जैसे कि आप इक्विटी मार्केट के अंदर भी हर सेक्टर में आपको निवेश करना ज़्यादा ज़रूरी या फिर बेटर होता है अपने रिस्क को कम करने के लिए, उसी तरह सेम Commodity Market के अंदर भी आपको अपने रिस्क को कम करने के लिए मार्केट में आपको जो अपना पोर्टफोलियो होता है उसको डाइवर्सिफाइड बनाना पड़ता है, ताकि कि आपको कम रिस्क हो। तो उसके अंदर आप मार्केट में barley को भी ट्रेड कर सकते हो as an purpose of an portfolio diversification.
अब हम देखेंगे कि ऐसे मार्केट में आपको barley जो commodity है उसको आप किस तरह से मार्केट में ट्रेड कर सकते हो। सबसे पहला जो है वो है how to trade barley futures. तो जो फ्यूचर्स कॉन्ट्रैक्ट होता है barley का वो होता है, सेटल होता है in the form of 20 metric tons. जैसे कि मैंने आपको बात की, जैसे कि मैंने पहले वीडियो में हमने बात की कि जो कैनोला commodity उसके अंदर भी जो price of the contract of the future होता है उसके अंदर होता है 20 मैट्रिक टन्स। उसी तरह सेम barley के अंदर भी 20 मैट्रिक टन्स ऑफ जो कॉन्ट्रैक्ट के अंदर जो प्राइस या क्वांटिटी होती है वो उसके अंदर पहले से डिस्कस होती है। बट हर commodity का या फिर नॉर्मली हर commodity जो होती है वो यूएस डॉलर के अंदर ट्रेड करती है, बट जो barley commodity है वो सबसे ज़्यादा प्रोड्यूस किधर होती है, कनाडा में। तो उसके हिसाब से जो प्राइस है तो कॉन्ट्रैक्ट जो कि डिटरमाइंड होता है वो होता है कैनेडियन डॉलर में, जो कि आपको पता होना चाहिए। तो उसके हिसाब से क्या अगर समझ लो जब कनाडा डॉलर भी अगर मूवमेंट ज़्यादा करेगा तो उसके थ्रू भी आपको प्राइस ऑफ द कॉन्ट्रैक्ट में आपको फ्लक्चुएशन देखने को मिलेगा। सो एज एंड when, जैसे कि हमने फ्यूचर्स के अंदर हर commodity का एग्जाम्पल दिया, उसी तरह सेम इसका भी जो कॉन्ट्रैक्ट है वो मार्च, मई, जुलाई, अक्टूबर और दिसंबर की इसकी एक्सपायरी होती है। फॉर एन एग्जांपल आप मार्च में आप कोई कॉन्ट्रैक्ट बाय करते हो फॉर जुलाई के लिए, या सॉरी मार्च, जनवरी, फरवरी, मार्च, अप्रैल, मई, मई के लिए आप कोई कॉन्ट्रैक्ट बाय करते हो कि इस टाइम जो प्रोडक्शन होगा barley का वो बहुत ही ज़्यादा होगा, तो आप एक पर्टिकुलर प्राइस के ऊपर बीड करते हो। फॉर एन एग्जाम्पल थाउजेंड, अगर थाउजेंड से मतलब वो फिफ्टीन हंड्रेड चला जाए तो fifteen hundred minus thousand, five hundred into number of quantity जितनी भी होगी मार्केट में उसका आपका प्रॉफिट होगा। अगर वो जो प्राइस ऑफ द कॉन्ट्रैक्ट है वो थाउजेंड से नीचे चला जाता है तो उसका आपको लॉस भी बेयर करना पड़ता है। How to trade barley options. Options मतलब क्या है कि आपको एक पर्टिकुलर प्राइस के ऊपर बीड करने को नहीं बोलता, जैसे कि फ्यूचर में होता है कि फ्यूचर में क्या होता है एक पर्टिकुलर प्राइस के ऊपर जाएगा तो ही आपको प्रॉफिट होगा। बट options में ऐसा नहीं होता। options में क्या आप एक पर्टिकुलर प्राइस के ऊपर बीड करते हो या फिर आप लॉन्ग होते हो या फिर आप शॉर्ट होते हो, तो उसके अंदर क्या आप एक पर्टिकुलर प्राइस के ऊपर बीड करते हो तो वो प्राइस के पास आपका जो प्राइस ऑफ द कॉन्ट्रैक्ट है वो जितना जाएगा उतना आपको प्रॉफिट देखने को मिलेगा। अगर उससे रिगार्डलेस ऑफ टाइम डीके, अगर टाइम डीके ज़्यादा हो गया in comparison to price of the contract तो आपको उसमें डाउनफॉल देखने को मिल सकता है। या फिर आपका जितना ही पैसा है ज़्यादा से ज़्यादा आप जितना पे करते हो, जितना प्रीमियम पे करते हो उतना आपका लॉस होता है, लॉस हो सकता है in the field of buying an option. How to trade barley ETFs. जैसे कि गोल्ड के मार्केट में ईटीएफ फंड होते हैं, सिल्वर के ईटीएफ फंड होते हैं, उसी तरह से barley की बहुत सारी कंपनी जो कि माइन या जो कि agriculture में बहुत ही ज़्यादा, बहुत ही ज़्यादा इंडल्ज है, जो कि काम करती है barley के रिलेटेड। तो ऐसे भी मार्केट में ईटीएफ फंड है जो कि उन सब कंपनी को कंप्राइज करती है और मार्केट में लाइव मार्केट में उसकी बाइंग और सेलिंग भी होती है। ऑल दो जो उसकी जो वॉल्यूम होती है वो बहुत ही कम होती है, बट फिर भी आप एक ऑप्शन है आपके पास कि आप जो barley commodity है उसके आप ईटीएफ फंड में भी आप निवेश कर सकते हो।
अब सबसे अच्छा जो कॉन्सेप्ट मुझे लगा वो है how to trade barley CFD, that is contract for difference. Contract of difference हालांकि अभी यूएसए में ट्रेडेबल नहीं है, बट ऑल्दो CFD बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट माना जाता है। क्यों? क्योंकि लिए CFD एक नॉर्मल इंट्राडे से ज़्यादा अच्छा है, क्योंकि CFD जो होता है वो आपको in equity market, commodity market, currency market, हर मार्केट में आपको ट्रेड करने के लिए आपको परमिशन देता है। डेट इज अगेन जिसका जो लेवरेज होता है, लेवरेज भी बहुत ही अच्छा इसमें पाया जाता है। रिगार्डलेस इसमें जो ट्रांजेक्शन कॉस्ट होती है वो भी बहुत ही ज़्यादा कम होती है, तो उसके थ्रू और इसका जो भी ट्रांजेक्शन या फिर वर्क पीरियड होता है वो होता है ट्वेंटी फोर बाय सेवन, जो कि बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट या अच्छा लगा मुझे, क्योंकि लिए आप इसमें जो लेवरेज आपको मिलता है तो उसके थ्रू आप समझ लो एक पर्टिकुलर प्राइस के ऊपर बीड करते हो या उसके ऊपर फॉर एन एग्जाम्पल आपके पास थाउजेंड रुपीज़ है और आपको ट्रेड लेना है टेन थाउजेंड का, अगर समझ लो लेवरेज हुआ टेन, टेन टाइम तो आप हज़ार रुपये से आप टेन थाउजेंड का भी मार्केट में ट्रेड ले सकते हो। तो उस पर आपको समझ लो हर Commodity पे सौ रुपये का भी फ़ायदा हुआ तो आप दस हंड्रेड इंटू टेन तो कितना हुआ थाउजेंड रुपीज़ का आपको प्रॉफिट हो सकता है। और जो कि बहुत ही अच्छी बात है CFD फंड के रिलेटेड। तो अच्छी बात यह कि barley का भी मार्केट में CFD फंड मार्केट में अवेलेबल है। तो होप करता हूँ कि आपको जो Barley Commodity का आपने जो अभी एनालिसिस किया वो आपको अच्छी तरह समझ आ गया हो। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करिएगा, और अगर आपको कोई भी डाउट हो तो हमें कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा, उसका भी हम सोल्यूशन ज़रूर लाएंगे। So thank you.